नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका इंडिया के strongest YouTube channel S K D all in one पे। गाइस, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और ऑल के बटन पे क्लिक कर दें जिससे कि आप लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट को मिस ना कर पाएँ। फर्स्ट ऑफ ऑल, आज की जो न्यूज़ है वो काफ़ी सैड न्यूज़ है गाइस। मुझे बताते हुए भी थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है, बट इट्स माय रिस्पॉन्सिबिलिटी. जैसा कि मैंने आप लोगों से बोला है, सबसे पहले और सबसे जल्दी और सबसे करेक्ट न्यूज़ मैं S K D all in one पे आप लोगों के समक्ष पेश करूंगा। नीमच के केस का रिज़ल्ट तो कुछ आया नहीं, जो बोला गया था लीडर्स के द्वारा कि जो अजय जी हैं वो केस को वापस ले लेंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। केस की जो डेट है वो आगे एक्सपेंड कर दी गई है। केस की डेट 24 फरवरी की कर दी गई है गाइस, जबकि बोला जा रहा था कि जनवरी के लास्ट में या फरवरी के फर्स्ट वीक में सारे केसेस से हम फाइनली फ्री हो जाएंगे। Actually I am really sorry to say, ये बहकाया जा रहा है और लीडरों को वो कुछ गलत डिसीज़न ना लें कर करके उनको एकजुट करने के लिए ऐसी चीज़ें बोली जा रही हैं। जो सच है वो मैं आज आप लोगों के समक्ष बताना चाहूँगा। एक्चुअली जब किसी कंपनी पे इस तरीके का कोई केस हो जाता है तो गाइज़ वापस आने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। यहाँ पे लोगों के अंदर इतना जुनून इसलिए बना हुआ है जस्ट because of Radheshyam ji. अब राधेश्याम जी ने इस इस तरीके की बातें करी हैं लोगों से, इस इस तरीके से उन्होंने भरोसा जताया तो लोग उनको अपने माता पिता की तरह मानते हैं। किसी ने अपने घर में मूर्तियां लगा रखी है, कोई उनको पूज रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। तो इस तरीके से, इस बेहद इस पागलपन से वो लोग राधेश्याम जी को चाहते हैं और उनसे इस तरीके से वो लोग बात करते हैं, राइट, उनके बारे में। तो उसमें से एक केस एक्चुअली सहडोल के अंदर भी दो केस हुए थे, उसमें से एक केस से फ्री हुए हैं और एक केस की जो डेट है वो 24 फरवरी की दे दी गई है। फिर से सैड न्यूज़ है guys, date to date, date पे डेट, डेट पे डेट, डेट पे डेट मिलते जा रही है। फाइनल डिसीज़न कब आएगा किसी को कुछ नहीं पता। टॉप लीडरशिप ने करोड़ों रुपए कमा लिए हैं, वो लोगों को लालसा दे रही है कि आज हो जाएगा, कल हो जाएगा, 8 जनवरी से हमारे पास अच्छे दिन आने वाले हैं, ऐसा होने वाला है, वैसा होने वाला है, इस तरीके की अपडेट्स हो रही हैं। लेकिन ऐसा एक्चुअल में आप लोगों को अगर बुरा लगे तो लगेगा, लेकिन मेरा काम है सच बताना। एक्चुअल में ऐसा होने वाला नहीं है। और अगर आप मेरे से पूछें, मैं अगर अपने दिल की बात आज आप लोगों के सामने पेश करूं तो इस future मेकर का जो मैटर चल रहा है इसकी सुनवाई लोगों के पक्ष में नहीं आएगी गाइज़। आप अपना कुछ ना कुछ काम देख लें, अपनी ज़िंदगी के साथ गलत डिसीज़न ना लें। जिन लोगों के पैसे लिए हुए हैं, धीरे धीरे जो लोग बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कर रहे हैं उन लोगों को धीरे धीरे पैसा देना शुरू कर दें, राइट। या फिर से 24 फरवरी का इंतज़ार करें। फरवरी के जनवरी का महीना अभी पूरा पड़ा हुआ है, फिर फरवरी के लास्ट में आप समझ लीजिए ये मार्च के मंथ तक चला गया।
तो 2020 भी पूरा चला जाएगा, तब भी ये केसेस की सुनवाई नहीं होगी। होगा क्या, राधे श्याम जी कैसे तैसे करके बच निकल करके बाहर आ जाएंगे और पैसा किसी का मिलने वाला है नहीं। I am really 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 sorry to say. आप कुछ लोग अब गलत कमेंट्स भी करेंगे इसमें, लेकिन वो अपने लिए करेंगे गलत कमेंट्स, बट जो सच्चाई है वो मैंने आप लोगों के समक्ष पेश करी है। सहडोल का जो केस है, अजय जी वापस ले लेंगे बोला था, कुछ हुआ नहीं गाइस, केस को और फिर से एक्सटेंड कर दिया गया। ये 22-24 तारीख तक ये केस जा चुका है। अब आप लोगों की क्या राय है कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताइएगा। भक्ति करिए, अंधभक्ति मत करिए। बहुत बार बोलता हूँ, अभी फिर से बोल रहा हूँ, भक्ति करिए लेकिन अंधभक्ति बिल्कुल नहीं करनी है गाइस, राइट। इस पे देख सकते हैं जो इसमें लिखा हुआ है, टेंटेटिव जो डेट है वो 24 फरवरी 2020 की है, कंप्यूटर जनरेटेड इसमें लिखा हुआ है। अपडेटेड ऑन में लिखा हुआ है लिस्टेड टुडे, स्टेटस पेंडिंग में हेयर्ड लिखा हुआ है। हेयरिंग हुई थी, हेयरिंग होने के बाद 24 तारीख की डेट दे दी गई है। तो बहुत दुखद खबर है, जो जो लोग कुछ लोगों को परेशान कर रहे होंगे, कुछ लोगों ने किसी को चेक्स दिया होगा, एक्चुअली उनका परेशान करना भी लाजमी है क्योंकि उन्होंने जोड़ तोड़ मेहनत से अपना पैसा कहीं से लगाया था। अब उनको ये नहीं पता था कि ये स्कीम है या स्कैम है या एक जेन्युइन कंपनी है या एक प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी है, राइट। तो अभी भी मैं आप लोगों से कह रहा हूँ, अपने भाइयों से कह रहा हूँ, सोच समझ करके कहीं पे पैसा निवेश करें। स्पेशली डायरेक्ट सेलिंग के नाम पर अगर कोई बड़ा इन्वेस्ट करवा रहा है तो वहाँ पे बिल्कुल ना करें। इससे अच्छा अपने पैसे को एफडी कर दें, आरडी कर दें, वो ज़्यादा सेफ रहेगा रादर देन आप किसी कंपनी में लगाएं। वहाँ पे ज़्यादा मुनाफा होने के चांसेस के लालच दिखाए जाते हैं, लेकिन एक्चुअल में वैसा होता नहीं है। बहुत लोगों के पैसे डूब जाते हैं, वही जो डूबे पैसे होते हैं वो ऊपर वाले लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर दिए जाते हैं। बहुत सारे लोग मेरे से पूछते हैं कि सर आप क्या करते हैं, तो गाइज़ मैं आपको बताऊं, मैं एक डिजिटल मीडिया इन्फ्लुएंसर हूं। मैं लोगों को गाइड करता हूं कि आप अपने बिज़नेस को डिजिटली कैसे लेकर के जाते हैं, राइट। अगर आप स्पेशली मुझसे पूछें, मैं ट्रेडिशनल बिज़नेस में भी हूँ, मैं नेटवर्क मार्केटिंग भी करता हूँ, राइट। और थोड़ा सा आप लोगों ने प्यार बनाया है तो मैं यूट्यूब भी करता हूँ आप लोगों के लिए स्पेशली। अपने लिए कुछ ऐसा है नहीं कि मेरी जो रोजी रोटी है वो यूट्यूब से चलती है, ऐसा कुछ नहीं है। I have so many things, मैंने बहुत सारी चीज़ें क्रिएट करी हैं। डिजिटली बिज़नेस को कैसे ले जाते हैं, मैं डायरेक्ट सेलिंग कंपनी के साथ काम करता हूं और अपना ट्रेडिशनल बिज़नेस भी मैंने डायरेक्ट सेलिंग के ज़रिए ही सेटअप किया है। एक एथिकल, एक लीगल, अगर आप जानना चाहते हैं एथिकल और लीगल कंपनी कैसी होती है और घर से बैठे डायरेक्ट सेलिंग कैसे करी जाती है, ज़्यादा डिटेल में जानकारी लेना चाहते हैं, अपना व्हाट्सएप नंबर मैं मेंशन कर दूंगा, आप डायरेक्टली मुझसे कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। आपको सारी चीज़ें उसमें बता दी जाएंगी कि आप बिना घर से बाहर निकले हुए अपने काम को करने के साथ साथ अपने मोबाइल फ़ोन को यूज़ करते हुए फेसबुक, व्हाट्सएप, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, जो चीज़ आप अभी तक यूज़ कर रहे थे, इन्हीं माध्यमों को यूज़ करते हुए आप किस तरीके से पैसा जनरेट कर सकते हैं। जानना चाहते हैं तो अपना व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करें। मैं जैसे ही फ्री होता हूँ आपको रिस्पॉन्स करता हूँ।
Thank you so very much, इतना सपोर्ट किया, इतना प्यार किया। हम सेवन थाउजेंड सब्सक्राइबर कंप्लीट कर चुके गाइस। वो सब्सक्राइबर नहीं है, मेरे लिए एक फैमिली का हिस्सा है और मैं उन सब लोगों को तहे दिल से शुक्रिया करना चाहता हूँ। आप लोग इतना सपोर्ट करते हैं, इतना प्यार देते हैं। Keep supporting guys, keep loving. इसी तरीके से लेटेस्ट कंटेंट चैनल के ऊपर मैं लाता रहूँगा, राइट। और आपके कोई सुझाव हैं, किसी स्पेसिफिक टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो आप ज़रूर बताइएगा। एंड हाँ, वन थिंग मोर आपसे मैं बोलना चाहूँगा guys, I have one more channel जो हेल्थ और फिटनेस में थोड़ा सा इंटरेस्ट लेते हैं उन लोगों के लिए भी मैंने एक चैनल बनाया हुआ है। उस चैनल पे थोड़ा सा कंटिन्यूटी में वीडियोस आ रहे हैं, आपने नहीं देखा है तो वहाँ पे वीडियो ज़रूर देखिएगा, राइट। थोड़ा सा आपको ये चीज़, क्योंकि उस पैसे का कोई फ़ायदा नहीं जब हमारी हेल्थ सही नहीं है, राइट। तो उसमें ये बताया जाएगा कि आप कम बजट में अपने घर में रहते हुए, बिना जिम करते हुए, नेचुरली अपने वॉक के ज़रिए या किसी भी बहुत सारे मोड्स के ज़रिए आप कैसे हेल्दी रह सकते हैं, अपनी कैलोरी कैसे बर्न कर सकते हैं, अपना फिट लाइफस्टाइल कैसे जी सकते हैं, राइट। तो अगर आपने नहीं उस चैनल को सब्सक्राइब किया तो मैं चैनल का लिंक दे दूंगा, उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। चैनल का नाम है S K D fit vlog, right. So मैं वीडियो ओवर कर रहा हूँ guys. Thank you so very much. I love you all, I love you all, I love you all guys. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।